हेलो दोस्तों, वेलकम माय चैनल. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और नई वैकेंसी की। ये वैकेंसी होने वाली है आपकी बिहार स्टेट की और इसमें एसआई के लिए वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। बिहार से एसआई की वैकेंसी आ रही हैं जो कि काफ़ी अच्छी संख्या में है पोस्ट। और अब देखेंगे इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कौन सा एडवर्टाइजमेंट नंबर है, कितनी पोस्ट हैं, कब से ऑनलाइन होना है, कब लास्ट डेट है और क्या-क्या एजुकेशन यानी कि एजुकेशन मांगा है और जो भी डाउट हैं सारे क्लियर करने वाले हैं, ठीक है। चलो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। ओके, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे डिस्प्ले पे बिहार पुलिस अपर सेवा आयोग की तरह से की तरफ से यह वैकेंसी पब्लिश की गई है, ठीक है। बिहार सरकार गृह विभाग आरक्षी शाखा में पुलिस अपर अप, अवर निरीक्षक के रिक्त पदों पर प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर सीधी नियुक्ति हेतु विज्ञापन ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि पाँच ग्यारह दो हज़ार तेईस है, ठीक है। यानी कि अंतिम तिथि आपकी पाँच नवंबर है, ठीक है। विज्ञापन संख्या जीरो दो दो हज़ार तेईस की वैकेंसी है जिसमें एसआई की पद है यानी कि पुलिस सब इंस्पेक्टर लेवल आपका होने वाला है सिक्स, जिसमें रिक्त रिक्तियों की संख्या है बारह सौ पचहत्तर, यानी कि पोस्ट आपकी है बारह सौ पचहत्तर, ठीक है। इन पदों पर नियुक्ति हेतु प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित की जाएगी। इसके लिए विज्ञापन संख्या जीरो दो दो हज़ार तेईस यहाँ जारी किया जा रहा है। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया दिनांक पाँच अक्टूबर 2023 से प्रारंभ हो, हो जाएगी, ठीक है। पाँच तारीख से आपका ये फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए, ठीक है। अंतिम तिथि बता दी गई है कि आपकी पाँच नवंबर होने वाली है, ठीक है। अब बात करेंगे यहाँ पे उन पदों पर चयन के लिए बिहार पुलिस अपर सेवा आयोग द्वारा अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्त किया जाएगा। एक अभ्यर्थी द्वारा मात्र एक ही ऑनलाइन आवेदन पत्र भरा जा सकता है, ठीक है। केवल एक कैंडिडेट एक फॉर्म भर सकता है, ऐसा नहीं कि अगर आप दो भर देंगे तो आपका कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। और देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, ठीक है। आवेदन के लिए पात्रता होनी चाहिए कि मतलब कौन-कौन इसे अप्लाई कर सकते हैं। भारतीय नागरिक होना चाहिए, पुरुष महिला एवं थर्ड जेंडर आवेदन कर सकते हैं। सभी लोग इसको आवेदन कर सकते हैं, यानी कि पुरुष महिला और थर्ड जेंडर, ठीक है। अभ्यर्थियों की शैक्षिकता योग्यता होनी चाहिए, वो एक आठ दो हज़ार तेईस तक किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक परीक्षा या राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त सम-, समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। यानी कि ग्रेजुएशन मांगा हुआ है आप लोगों से, ग्रेजुएशन होना चाहिए और वो भी आप क्वालिफाई हों। एक आठ दो हज़ार तेईस तक, ठीक है? एक अगस्त से पहले की आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। उम्र सीमा की तय आपकी एक अगस्त से ही काउंटिंग की जाएगी। अभ्यर्थियों की उम्र एक अगस्त को मैट्रिक अथवा समकक्ष प्रमाण पत्र में अनुसार निम्नवत होनी चाहिए, यानी कि आरक्षित समान कोटि के पुरुषों के लिए न्यूनतम उम्र 20 वर्ष से और अधिकतम सैंतीस वर्ष है। महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र 20 वर्ष से अधिकतम 40 वर्ष है। पिछड़ा वर्ग के, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुषों और महिलाओं के लिए 20 से 40 वर्ष के लिए है। वहीं अनुसूची जाति और अनुसूचित जनजाति यानी कि एस सी एस टी पुरुषों और महिलाओं के लिए 20 से लेकर बयालीस वर्ष तक होने वाली है और वहीं थर्ड जेंडर के लिए भी इतनी ही एज होने वाली है, ठीक है। और बिहार के वैसे सरकारी सेवकों के उच्चतर वेतनमान की सेवा संवर्ग में जाने के लिए प्रतियोगिता परीक्षाओं में भाग लेने वाले अधिकतम आयु सीमा पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी, ठीक है, जिसमें नियमित सेवा में न्यूनतम तीन वर्ष की अवधि पूरी कर ली हो। अगर कोई पहले से पुलिस विभाग में काम कर रहा है यानी कि कांस्टेबल पद पर है और वो तीन वर्ष पूरी कर चुका है, ठीक है, तो वो उसे पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी, वो अप्लाई कर सकते हैं। वो भी एक्स सर्विसमैन है, उनको भी छूट दी गई है, फिफ्टी सेवन तक वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेंगे इनकी फिजिकल स्टैंडर्ड क्या होने वाला है। ऊंचाई यानी कि लंबाई, सीना और वजन के कोई अंक नहीं होंगे, ये आपके क्वालिफाइंग नेचर के होने वाले हैं, ठीक है। आपकी जो भी मेरिट बनेगी रिटन बेस पे ही मेरिट बनेगी, फिजिकल को कोई मार्क्स नहीं है। ऊंचाई की बात करें तो यहाँ पर पुरुषों की ऊंचाई 165 सेंटीमीटर है और ये जनरल और ओबीसी के लिए है, ठीक है। वहीं अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी के लिए बात करें तो 160 सेंटीमीटर की बात है, इसमें सात एक सौ साठ सेंटीमीटर मांगा गया है, ठीक है। एस सी एन एस सी और एस टी जन कैंडिडेट की बात करें तो 160 सेंटीमीटर है, ठीक है। महिलाओं की बात करें, सभी वर्गों की महिलाओं यानी कि सभी कैटेगरी की जो वुमेन कैंडिडेट है उनके लिए 155 सेंटीमीटर का मांगा गया है, ठीक है। अब बात करेंगे चेस्ट की, जो कि मेल कैंडिडेट के लिए होने वाला है, बिना फुलाए 81 सेंटीमीटर होना चाहिए और पाँच सेंटीमीटर का फुलाव होना चाहिए, ठीक ठीक है, फुलाकर 86 होना चाहिए। वहीं एस सी एस टी के लिए 79 से 84 होना चाहिए, ठीक है। महिलाओं के लिए सीना की माप नहीं की जाती है, ठीक है। वजन सभी वर्गों की महिला उम्मीदवारों के लिए 48 किलोग्राम होना आवश्यक है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको नियुक्ति की प्रक्रिया बताते हैं। प्रोसीजर क्या रहेगा आपका सिलेक्शन का। सबसे पहले आपका लिखित प्रतियोगिता होगी, जिसमें आपको पास करनी होगी, ठीक है। और ये जो परीक्षा होगी दो चरणों में होगी। लिखित परीक्षा के बाद आपकी मेरिट लगेगी, ठीक है। फिर उसके बाद आपका जैसे कि 200 अंकों का एक पत्र होगा जिसमें प्रश्नों की संख्या 100 होगी। परीक्षा की अवधि दो घंटा की होगी। अतः पत्र में सामान्य ज्ञान समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। और अगर इसमें 30 परसेंट से कम आपके अभ्यर्थी के अगर नंबर आते हैं तो वो असफल घोषित किया जाएगा, फिर उसे आगे आपको एग्ज़ाम में देने का चांस नहीं मिलेगा। और फिर 20 गुना जो रिक्तियां हैं उससे 20 गुना अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा, ठीक है। लेकिन परीक्षा हेतु अर्हता प्राप्त अभ्यर्थियों की पर्याप्त संख्या में अनुपलब्धता की दशा में उक्त अनुपात उपयुक्त रूप से कम किया जा सके। द्वितीय चरण में क्या होगा? द्वितीय चरण में आपको दूसरे पेपर में आपको जो टॉपिक है उससे आपके जिसमें सौ प्रश्न होंगे, ठीक है। सॉरी, प्रश्न पत्र दो सौ अंकों का समान हिंदी हिंदी का दो घंटे का होगा जिसमें सौ प्रश्न होंगे। न्यूनतम अर्हता तीस परसेंट अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, ठीक है। इसमें भी वही सेम कैंडिडेट कंडीशन है। फिर दोनों चरणों की परीक्षा में प्रत्येक गलत उत्तर के लिए पॉइंट टू अंक काटा जाएगा, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग होने वाली है आप लोगों की। फिर तीसरे चरण की बात करते हैं तो उसमें आपकी फिजिकल होने वाला है। फिजिकल में आपकी क्या है, दौड़, ठीक है। सभी कोटि के पुरुषों के लिए एक मील की दौड़ है, यानी कि 1600 मीटर की दौड़ है, जिसके लिए छः मिनट तीस सेकंड का टाइम दिया जाएगा। अगर कोई कैंडिडेट इसे समय से पास नहीं कर पाता तो वो फेल हो जाएगा, ठीक है। सभी महिलाओं के लिए एक किलोमीटर की दौड़ है जिसमें छः मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। ऊंची कूद सभी कोटि के पुरुषों के लिए चार फीट की आपको ऊंची कूद करनी है और महिलाओं के लिए तीन, ठीक है। लंबी कूद भी है, बारह फीट की कम कूदने वाले पुरुष को अभ्यर्थी को सभी कोटि के लिए न्यूनतम बारह बारह फीट की कूद करनी है। अगर बारह से फीट से कम अगर कोई कैंडिडेट कूदता है तो वो फेल हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार नौ फीट की कूद करनी है महिलाओं के लिए। गोला फेंक भी है इसमें, जो कि सोलह पाउंड का गोला फेंकना है, कम से कम सोलह फीट फेंकना होगा, ठीक है। पुरुषों के लिए सोलह फीट गोला फेंकना होगा और महिलाओं के लिए बारह पाउंड यानी कि दस फीट गोला फेंकना होगा, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं और कुछ इम्पोर्टेंट यहाँ पे देखेंगे, पोस्ट देख लेंगे, ठीक है।
आप लोगों को बता दिया कि किस तरह से अब यहाँ पर देखेंगे जो बिहार पुलिस की तरफ से ये पोस्ट निकाली गई, कितनी कितनी पोस्ट हैं, ठीक है। यहीं एसटी और एससी की वैकेंसी दिखाई जा रही हैं, ओबीसी की दिखाई जा रही हैं, ठीक है। सभी की पोस्ट यहाँ पे दिखाई गई हैं। यहाँ ट्रांस ट्रांसजेंडर की भी पोस्ट दिखाई गई हैं, ईडब्ल्यूएस की भी दिखाई गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल वैकेंसी आपको दिख रही है 1275 हो जाती है, ठीक है। अब मेडिकल की बात होगी, फिर इसके बाद आपका मेडिकल हो जाएगा। फिजिकल, आफ्टर फिजिकल के बाद आपका मेडिकल होगा। मेडिकल में आप पास होने के बाद आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे बात करेंगे कि आप लोगों को ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया क्या रहने वाली है। ये आपको जैसा कि बताया गया है 5/10/2023 से ऑनलाइन आवेदन भरना स्टार्ट हो जाएंगे, जिसको उसकी वेबसाइट पे जाके W W B P S S C B I H dot N I C dot in पर लॉगिन करके आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट और दिए गए हैं यहाँ पर कि ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के लिए वेबसाइट पर आवश्यक दिशा निर्देश उपलब्ध हैं। अभ्यर्थियों की सलाह दी जाती है कि आवेदन पत्र भरने के पूर्व सभी दिशा निर्देशों को भली भांति अध्ययन कर लें। आवेदन पत्र भरने के क्रम में सभी सूचनाएं सही सही अंकित करें। यदि कोई सूचना झूठी या गलत पाई जाएगी तो आवेदन पत्र रद्द करने के साथ साथ आप आवश्यक कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है, ठीक है। इस तरह के कुछ निर्देश भी दिए गए हैं जो आप लोग ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। और फिर भी कोई अगर आपका डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं कमेंट करके, ठीक है। और जो कैंडिडेट मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ओके, आज की वीडियो में हम इस वीडियो को यहीं विराम करते हैं, ठीक है। धन्यवाद और जय हिंद।